तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से एग्जाम तक के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों यहाँ पर मैं जो है कंप्यूटर का Online Test करा रहा हूँ फ्रेंड। अगर आपने जो है पिछले दो टेस्ट को नहीं देखा है फ्रेंड तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है फ्रेंड, आप वहाँ पर जाकर उसको टेस्ट को देख सकते हैं फ्रेंड। तो चलिए फ्रेंड, आज का टेस्ट जो है टेस्ट नंबर थ्री है। तो चलिए फ्रेंड वीडियो की शुरुआत करते हैं। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल एग्जाम तक को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए। चलिए फ्रेंड, प्रत्येक दिन यहाँ पर डेली जो है नौ बजकर पैंतालीस मिनट पर यहाँ पर जो है टेस्ट लिया जाता है फ्रेंड। तो आप मुझसे जो है रोज़ कनेक्ट हो सकते हैं और इस टेस्ट में जो है शामिल हो सकते हैं। तो फ्रेंड चलिए शुरुआत करते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड आपको पहला सवाल बताना है, वर्ड में जो है कंट्रोल प्लस एफ शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग जो होता है ये किसके लिए किया जाता है? एम एस वर्ड में जो है कंट्रोल प्लस एफ किसके लिए प्रयोग किया जाता है? तो आपके चार ऑप्शन है, डॉक्यूमेंट को फुल व्यू में देखने के लिए, या फिर फार्मूला डायलॉग बॉक्स के लिए, या फिर फाइल को सेव करने के लिए, या फिर फाइंड डायलॉग बॉक्स को जो है देखने के लिए। तो फ्रेंड इसका जो करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी जो है फ्रेंड, ऑप्शन नंबर डी जो है इसका करेक्ट आंसर है फ्रेंड। तो चलिए देखते हैं अपना दूसरा क्वेश्चन। यहाँ पर आपको बताना है बी बी आई ओ एस का पूरा नाम बताना है। यहाँ पर बी आई ओ एस का पूरा नाम क्या होता है, आपके चार ऑप्शन आपके सामने हैं। तो फ्रेंड इसका जो करेक्ट आंसर क्या होगा, यहाँ पर इसका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम जो है इसका फ्रेंड करेक्ट आंसर है। तो बात करते हैं तीसरे क्वेश्चन की। तो यहाँ पर आपको बताना है जी you I ji you आई का पूरा नाम क्या होता है। जी यू आई का पूरा नाम क्या होता है ये आपको बताना है। तो फ्रेंड इसका जो करेक्ट आंसर होगा क्या होगा, graphical user interface, option number जो है सी इसका करेक्ट आंसर है। तो फ्रेंड चलिए देखते हैं अपना चौथा सवाल। तो चौथा सवाल है, किसी डॉक्यूमेंट को प्रिंट करने के लिए क्या प्रेस करेंगे और फिर इंटर दाबेंगे। तो आपके ऑप्शन है शिफ्ट या फिर कंट्रोल या फिर अल्ट या फिर ई एस सी। तो या फ्रेंड किसी भी डॉक्यूमेंट की को प्रिंट करने करने के लिए जो है कंट्रोल प्लस क्या दाबा जाता है, पी दाबा जाता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो है बी इसका जो है करेक्ट आंसर है।
तो क्वेश्चन नंबर फाइव है, एक्सेल दस्तावेज किसके ना, नामक फाइल के रूप में जो है स्टोर किया जाता है? तो एक्सेल दस्तावेज जो होता है ये किस नाम से सेव किया जाता है? तो आपके ऑप्शन है वर्कफोर्स या फिर वर्कशीट या फिर वर्क टेबल्स या फिर वर्क ग्रुप्स। इसके अलावा फ्रेंड आपको एक ऑप्शन और मिलता है यहाँ पर वर्क बुक्स। तो फ्रेंड इसका जो करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ई जो है यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर है फ्रेंड। तो जल्दी जल्दी कमेंट करते रहिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स आ चुका है यहाँ पर, एक्सेल में दो सेलों को एक सेल में मिलाने पर परिचालन को क्या कहा जाता है? एक्सेल में दो सेलों को एक सेल में अगर जोड़ दिया जाए तो उसे क्या कहा जाए जाएगा? ज्वाइन सेल या फिर मर्ज सेल या फिर मर्ज टेबल या फिर ज्वाइन टेबल। तो फ्रेंड इसका जो करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी जो है इसका करेक्ट आंसर है। यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर मर्ज सेल इसको कहा जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है, एक्सेल में जो है यह एक परी प्री रिकॉर्डिंग फार्मूला है जो जटिल गणनाओं के लिए शॉर्टकट प्रदान करता है, तो उसे क्या कहा जाता है? फंक्शन कहा जाता है। ऑप्शन नंबर जो है सी इसका करेक्ट आंसर है फ्रेंड। तो क्वेश्चन नंबर एट यहाँ पर आपको बताना है, वर्ड डॉक्यूमेंट में एक पैराग्राफ को एक स्थान से दूसरे में ले जाने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाना चाहिए? तो वर्ड डॉक्यूमेंट एक पैराग्राफ को एक स्थान से दूसरे स्थान में ले जाने के लिए इसे किसका प्रयोग करना चाहिए? तो आपके चार ऑप्शन आपके सामने हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर क्या होगा फ्रेंड, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर एट का करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number B cut and जो है पेस्ट। किसी को कट करेंगे उसको बाद इसके बाद जो है यहाँ पर किसी दूसरे में पेस्ट कर देंगे तो वो डॉक्यूमेंट जो है दूसरे में चला जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर नाइन है, कौन सी की का एक विशिष्ट कार्य करने के लिए अन्य की के साथ संयोजन में उपयोग किया जाता है? तो फ्रेंड इसका जो करेक्ट आंसर क्या होगा? यहाँ पर इसका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर टेन है, डेस्कटॉप में समाविष्ट छोटे ग्राफिक्स को क्या कहा जाता है? डेस्कटॉप में जो छोटे छोटे ग्राफिक्स होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? तो उसे क्या कहा जाता है? आइकन्स कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, टी आई एफ का पूरा नाम यहाँ पर अब बताना है आपको। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का करेक्ट आंसर क्या होगा फ्रेंड? यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर होगा truncated image format, option number A जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। तो जल्दी जल्दी कमेंट करिए, काफ़ी बच्चों का यहाँ पर जो है करेक्ट आंसर आ रहा है। तो क्वेश्चन नंबर बारह है, कंप्यूटर में तारीख और समय जो होता है ये कहाँ पर दिखाई देता है? कीबोर्ड में, रिसाइकिल बिन में, माई कंप्यूटर में या फिर टास्क बार में? तो कंप्यूटर में तारीख और समय कहाँ दिखाई देता है? टास्क बार में दिखाई देता है। तो इसका correct answer option number D है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, निम्न में से कौन सा इंटरफेस विंडोज ओएस का प्रयोग किया जाता है? निम्न निम्न में से कौन सा इंटरफेस विंडोज ओएस में प्रयोग किया जाता है? तो फ्रेंड इसका जो करेक्ट आंसर होगा कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा जी you I. Ji you आई जो है इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, कंट्रोल अल्ट और शिफ्ट कीज कही जाती है। कंट्रोल अल्ट और शिफ्ट कीज क्या कही जाती है? तो फ्रेंड इसका जो करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए जो है इसका करेक्ट आंसर होगा मॉडिफायर जो है इसे कहा जाता है। तो फटाफट जो है क्वेश्चन को करते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, कंट्रोल प्लस राइट एरो का मुख्य संयोजन एम एस वर्ड में किसके लिए प्रयोग किया जाता है? कंट्रोल राइट एरो का प्रयोग जो होता है ये मुख्य संयोजन किसके लिए किया जाता है? तो क्वेश्चन नंबर है पंद्रह, इसका जो करेक्ट आंसर होगा कर्सर एक शब्द को सही पर ले जाएं, इसके लिए जो है इसका प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर है सोलह, एक्स वन एस एक्सटेंशन का प्रयोग जो होता है ये किसके फाइलों को सेव फाइलों के लिए किया जाता है? क्वेश्चन नंबर सोलह। तो फ्रेंड इसका जो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर आपको एक ऑप्शन और मिलता है, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ई जो है इसका करेक्ट आंसर है। तो चलिए फ्रेंड बढ़ते हैं अपने सत्र क्वेश्चन नंबर सत्रह की तरफ। क्वेश्चन नंबर सत्रह है यहाँ पर ईमेल एड्रेस में क्या शामिल होता है? तो ईमेल एड्रेस में क्या शामिल होता है? क्वेश्चन नंबर सत्रह। तो ईमेल एड्रेस में जो होता है प्रयोक्ता का नाम होता है, उसके बाद जो है डोमेन का नाम होता है। जैसे आपका जीमेल है, मेरा जीमेल है एम आर एच एस पाल, उसके बाद at the rate Gmail dot com. तो यहाँ पर देख सकते हैं ये मेरा प्रयोक्ता का नाम है, इसके बाद ये कंपनी का नाम है जीमेल डॉट कॉम। तो क्वेश्चन नंबर अठारह है यहाँ पर, डिजिटल कैमरा किस प्रकार की डिवाइस है? तो क्वेश्चन नंबर अठारह, डिजिटल कैमरा किस प्रकार की डिवाइस है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, फटाफट आंसर दीजिए। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर जो है ए, इसका करेक्ट आंसर है। डिजिटल कैमरा जो होता है ये इनपुट डिवाइस होता है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है यहाँ पर, क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, समग्र डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करने के लिए निम्नलिखित में से किसे प्रयुक्त किया जाता है? यानी कि सभी डॉक्यूमेंट में अगर एक साथ सेलेक्ट करना है तो कौन सी शॉर्टकट की का प्रयोग करेंगे? तो कौन सी करेंगे? कंट्रोल प्लस ए का यहाँ प्रयोग करेंगे। तो ऑप्शन नंबर जो है ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो अगला सवाल है, कंप्यूटर में प्रिंटर जो होता है ये किस प्रकार की डिवाइस है? तो कंप्यूटर में प्रिंटर जो होता है ये किस प्रकार की डिवाइस है ये बताना है आपको। तो प्रिंटर जो होता है ये आउटपुट डिवाइस होता है। तो ऑप्शन नंबर जो है ई इसका जो है करेक्ट आंसर होगा। तो क्वेश्चन नंबर इक्कीस जो है काफ़ी इम्पोर्टेंट है यहाँ आपके लिए। एक कौन सी एक डिवाइस है जो कि न केवल वृद्धि संरक्षण प्रदान करती है, साथ ही साथ ये आपके कंप्यूटर को एक पावर की कमी के दौरान जो है बैटरी की बैकअप पावर भी देती है, उसे क्या कहा जाता है? तो उसे क्या कहा जाता है? यूपीएस कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर जो है सी इसका करेक्ट आंसर होगा। फ्रेंड आप जो है यूपीएस का जो है पूरा नाम कमेंट में ज़रूर बताइए। यहाँ पर फ्रेंड मैंने जो है कल इसका जो है यूपीएस का पूरा नाम आपको बताया हुआ था। क्वेश्चन नंबर बाईस है, माउस के दो मानक बटनों के बीच की स्थित व्हील का प्रयोग क्यों किया जाता है? तो यहाँ पर इसका जो आपके पास चार ऑप्शन है, पांच ऑप्शन है, यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर होगा स्क्रॉल करना जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। तो क्वेश्चन नंबर तेईस है, निम्नलिखित में से कौन सुपर कंप्यूटर का पिता है? तो सुपर कंप्यूटर का पिता कौन है ये बताना है आपको। चार्ल्स बैबेज, बिल गेट्स या स्टीव जॉब्स या फिर सेमोर क्रे। तो सुपर कंप्यूटर के पिता किसे कहा जाता है? सेमोर क्रे को। ऑप्शन नंबर जो है डी इसका करेक्ट आंसर था फ्रेंड।
क्वेश्चन नंबर चौबीस है, प्रोसेसर एक चिप है जो कंप्यूटर सिस्टम में मदरबोर्ड में प्लग किया होता है। तो इसका जो करेक्ट आंसर क्या होगा? चौबीस का करेक्ट आंसर क्या होगा फ्रेंड? इसका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी जो है इसका करेक्ट आंसर है, एक्स एल एस आई जो है इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर है पच्चीस, बाइनरी भाषा में वर्णमाला को प्रत्येक अक्षर, प्रत्येक अंक और प्रत्येक विशेष कैरेक्टर के यूनिक कॉम्बिनेशन से बताया जाता है, तो इसे क्या कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर है पच्चीस, तो इसे जो है आठ बिट कहा जाता है। आठ बिट बराबर क्या होता है? एक बाइट के बराबर होता है। आठ बिट जो है जो जो होता है एक बाइट के बराबर होता है। क्वेश्चन नंबर है छब्बीस, आधुनिक कंप्यूटर के फादर कौन है? तो आधुनिक कंप्यूटर के फादर कौन है ये बताना है आपको। तो यहाँ पर आपके जो है पांच ऑप्शन मिलते हैं। आधुनिक कंप्यूटर के पिता किसे कहा जाता है? एलन ट्यूरिन को। एलन ट्यूरिन को जो है आधुनिक कंप्यूटर का पिता कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर है सत्ताईस, एक कंप्यूटर जिसमें एनालॉग और डिजिटल दोनों प्रक्रिया होती है उसे किस प्रकार का कंप्यूटर कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, तो एनालॉग और डिजिटल जो कंप्यूटर दोनों है उसे जो है हाइब्रिड कंप्यूटर कहा जाता है। ऑप्शन नंबर जो है सी इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर है अट्ठाईस, किस जनरेशन में संग्रहण यानी स्टोरेज के लिए चुंबकीय डिस्क का प्रयोग किया गया था? तो किस जनरेशन में संग्रहण स्टोरेज के लिए चुंबकीय डिस्क का प्रयोग किया गया था? तो ये जनरेशन था दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटर थे वो, जो कि किस पर आधारित थे? ट्रांजिस्टर पर जो है ये आधारित थे। तो और पहली पीढ़ी के कंप्यूटर किस पर आधारित थे? वैक्यूम ट्यूब पर आधारित थे। क्वेश्चन नंबर है उनतीस, पांचवीं पीढ़ी का कंप्यूटर और किस नाम से जाना जाता है? तो पांचवीं पीढ़ी के कंप्यूटर को दूसरा नाम क्या होता है? तो इसका दूसरा नाम होता है जानकारी ज्ञान ज्ञान की प्रक्रिया पद्धति। ऑप्शन नंबर जो है ये इसका करेक्ट आंसर है फ्रेंड। क्वेश्चन नंबर है तीस, व्यक्तिगत कंप्यूटर उद्योग का प्रारंभ जो है किसने किया? किस कंपनी ने, ने जो है यहाँ पर व्यक्ति व्यक्तियों के लिए जो है कंप्यूटर प्रारंभ किया? तो किसने किया था? आईबीएम, जिसका पूरा नाम क्या होता है? International business machine. Option number A जो है फ्रेंड इसका करेक्ट आंसर है।
क्वेश्चन नंबर है इकतीस, प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में क्या था? प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर किस पर आधारित थे? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा, प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर जो थे ये वैक्यूम ट्यूब और मैग्नेटिक ड्रम पर जो है आधारित थे। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर है बत्तीस, कंप्यूटर की तीसरी पीढ़ी जो है कब आई थी? तो क्वेश्चन नंबर बत्तीस क्या करेक्ट आंसर क्या होगा? कंप्यूटर की तीसरी पीढ़ी जो आई थी उन्नीस सौ पैंसठ से उन्नीस सौ इकहत्तर के बीच में आई थी। तो ऑप्शन नंबर बी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, निम्नलिखित में से किसे अमेरिका की डिजिटल विद्युत निगम के शोध विभाग द्वारा बनाया गया था? निम्नलिखित में से किसे जो है अमेरिकी डिजिटल विद्युत निगम द्वारा बनाया गया था? तो इसका जो करेक्ट आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर जो है बी इसका करेक्ट आंसर है, अल्टा विस्टा जो है इसका नाम है। तो क्वेश्चन नंबर है चौंतीस, नवीनतम पीढ़ी के कंप्यूटर में निर्देश क्रियान्वित होती हैं। तो नवीनतम पीढ़ी के कंप्यूटर में निर्देश क्रियान्वित होते हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर क्या होगा, जल्दी जल्दी कमेंट करिए। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? दोनों क्रमिक रूप और जो है समानांतर होते हैं। ऑप्शन नंबर जो है सी इसका करेक्ट आंसर है। तो फ्रेंड आज का लास्ट क्वेश्चन है, थर्ड पीढ़ी के कंप्यूटर में किसका प्रयोग किया जाता है? थर्ड पीढ़ी के जो कंप्यूटर थे उसमें जो है आईसी चिप लगा होता था, तो इंटरनेट सर्किट इसका करेक्ट आंसर है। पहले पीढ़ी में जो क्या था वैक्यूम ट्यूब, दूसरे में क्या था ट्रांजिस्टर, तीसरे में क्या था इंटरनेट सर्किट पर जो है ये आधारित थे। तो फ्रेंड ये थे आज के जो है टोटल पैंतीस क्वेश्चन। उम्मीद है आपने जो है सारे क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया होगा। तो फ्रेंड आपको ये वीडियो कैसा लगा लाइक और शेयर ज़रूर करिए और चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करिए फ्रेंड। और फ्रेंड आपने इस वीडियो में कितना स्कोर किया कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो मिलते हैं अगले टेस्ट के साथ। डेली टेस्ट जो है नौ बजकर पैंतालीस मिनट पर आपको ये टेस्ट करा दिया जाता है, तो आप यहाँ पर डेली अटेम्प्ट आ सकते हैं और टेस्ट का लाभ ले सकते हैं। तो फ्रेंड मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video.